दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे समसामयिक घटना चक्र द्वारा प्रकाशित जीएस पॉइंटर के जीव विज्ञान का भाग चार। इसके तीन भाग पहले ही हो चुके हैं। ये वीडियो सिविल सेवा परीक्षा, विभिन्न राज्यों के राज्य सेवा परीक्षा, बैंक, एसएससी, रेलवे तथा अध्यापक पात्रता परीक्षा आदि के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आज की वीडियो में आप कार्यिकी और रोग और उपचार से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज की वीडियो का पहला प्रश्न है, जब चींटियां काटती हैं तो वे अंतःक्षेपित करती हैं। तो दोस्तों जब चींटियां काटती हैं तो वो फार्मिक अम्ल का अंतःक्षेपण करती हैं। नृशंस प्राणी किसे कहा जाता है? तो व्हेल एक नृशंस प्राणी होता है। हृदय, फेफड़ा, यकृत और वृक्क में से वह भाग जो शरीर के ताप को नियंत्रित रखता है तो ये है फेफड़ा। जो ऑप्शन है आपके पास हृदय, फेफड़ा, यकृत और वृक्क, इनमें से फेफड़ा है जो शरीर के ताप को नियंत्रित रखता है। अगला प्रश्न है, सामान्य मानव शरीर का तापमान कितना होता है? तो ये अंठानवे दशमलव छः डिग्री फारेनहाइट होता है सामान्य मानव शरीर का तापमान। और यदि इसे आप सेल्सियस या सेंटीग्रेड तापमान में मापें तो ये लगभग सैंतीस डिग्री सेंटीग्रेड के बराबर होगा। तो यानी मनुष्य के शरीर का तापमान फारेनहाइट में अंठानवे दशमलव छः डिग्री फारेनहाइट और सेल्सियस में मापा जाए तो सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, कुछ कथन हैं, इन पर विचार करना है तो सही कथन आपको बताने हैं। तो सही कथन ये है कि फीता कृमि यानी टेप वर्म एक उभयलिंगी प्राणी है, गोल कृमि यानी राउंड वर्म के अलग-अलग लिंग होते हैं। और तीसरा जो सही कथन है वो ये है कि फाइलेरिया सूत्रकृमि से होता है। अगला प्रश्न आइए देखते हैं। अगला प्रश्न है कि घटपाड़ी, अमरबेल, ब्लेडरवर्ट और सूरजमुखी में से परजीवी पौधा कौन सा है? तो अमरबेल एक परजीवी पौधा है। अगला प्रश्न है, माँ पौधे की भांति पौधा किससे मिलता है? तो तना काट से माँ पौधे की तरह पौधा मिलता है। कुछ पादप हैं दोस्तों, उन पर विचार करना है और इनमें से कौन पादप है जो स्तंभ कर्तन द्वारा प्रवर्धित किए जा सकते हैं? तो पो-, पादपों के नाम जो हैं वो हैं बोगेनविलिया, कार्नेशन, कोको और अंगूर। तो इनमें से ये चारों पौधे जो हैं बोगेनविलिया, कार्नेशन, कोको और अंगूर, ये सभी स्तंभ कर्तन द्वारा प्रवर्धित किए जाते हैं। अगला प्रश्न है, कुछ कथन दिए गए हैं, दो कथन हैं, आपको इन पे विचार करना है और सही कथन आपको बताना है। मौसमी के पौधे का प्रवर्धन कलमबंद तकनीक से होता है, तो ये सही है। और चमेली के पौधे का प्रवर्तन दाब तकनीक द्वारा होता है। तो ये दोनों ही प्रश्न या दोनों ही जो आपके कथन दिए गए हैं ये सही हैं।
अगला प्रश्न है, मानव मस्तिष्क का वह भाग जो निगरण और उल्टी का नियमन केंद्र है, तो ये होता है मेडुला ऑब्लांगेटा। मेडुला ऑब्लांगेटा ये निगरण और उल्टी का नियमन केंद्र होता है। अगला प्रश्न कथन कारण से है। कथन है आपका, सोते समय तीव्र प्रकाश अवांछनीय होता है और कारण है कि तीव्र प्रकाश में शरीर में मेलाटोनिन का उत्पादन अधिक होता है। तो दोस्तों जो ए है वो आपका सत्य है, लेकिन आर यानी कारण गलत है। अब आइए रोग और उपचार से संबंधित प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न है, शरीर के जोड़ों में गठिया रोग या आर्थराइटिस किसके वजह से होता है? तो यूरिक अम्ल के जमाव से गठिया या आर्थराइटिस रोग होता है। अगला प्रश्न है, मिलावटी सरसों के तेल में पके भोजन खाने वाले लोगों में होने वाली खतरनाक ड्राप्सी का कारण क्या होता है? तो दोस्तों सरसों के तेल में आर्मीजोन तेल की मिलावट, सरसों के तेल में साइनाइड अंश और उजला रंग करने वाले मिलावट से ड्राप्सी रोग होता है। अगला प्रश्न है कि यह एकल कोशिका के रूप में उत्पन्न होता है और ऐसे निर्दयी रोग का रूप धारण कर लेता है जिससे प्रतिवर्ष लाखों लोग मौत के घाट उतर जाते हैं, पर वैज्ञानिक धैर्यपूर्वक इसके रहस्यों का उद्घाटन करने में लगे हैं और इसके विरुद्ध संघर्ष एक नाटकी मोड़ पर पहुंच गया लगता है और इसके विरुद्ध युद्ध में नई खोजें श्रेष्ठतर चिकित्सा के लिए विश्वास और आशा का संचार कर रही हैं। तो ऊपर दिए गए जो उद्धरण है उसमें किस रोग की बात की गई है? तो ये है दोस्तों कैंसर रोग के बारे में। अगला प्रश्न है, जैविक रूप से संश्लेषित नैनो कणों का उपयोग एक नई पारिस्थितिकी मित्र तकनीक है जिसकी कैंसर उपचार में बड़ी संभावनाएं हैं। इस तकनीक में एक पौधे के निचोड़ का उपयोग किया जाता है, वो पौधा कौन सा है? तो ये पौधा है दोस्तों पार्थीनियम, जिसका कि कैंसर रोग के उपचार में प्रयोग किया जा रहा है। अगला प्रश्न है, एल्कोहल के निराविशन के लिए मानव अंगों में कौन सा अंग उत्तरदायी है? तो ये है यकृत। मलेरिया से प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है? प्लीहा या तिल्ली। प्लाज्मोडियम परजीवी का वाहक कौन होता है? तो मच्छर प्लाज्मोडियम परजीवी का वाहक होता है। मच्छर, मक्खी और जू में से प्लाज्मोडियम परजीवी का वाहक कौन सा होता है? तो ये है मच्छर। इसके अलावा ये देखिए, मलेरिया में डेंगू में ज्वर, मच्छर की काट मानव प्रजाति और मच्छर प्रजाति में से उपन उभयनिष्ठ कौन सा नहीं है? तो ये मच्छर प्रजाति उभयनिष्ठ नहीं है। स्कर्वी, डेंगू, निमोनिया और दमा में से वह रोग जो कीट के काटने से होता है, ये है डेंगू। डेंगू एक बुखार है जो कैसे उत्पन्न होता है? तो दोस्तों वायरस से उत्पन्न होता है और मादा एडीज मच्छर द्वारा इसका फैलाव होता है। डेंगू बुखार में मानव शरीर में किसकी कमी हो जाती है? रुधिर में प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है डेंगू बुखार में। पीला बुखार या येलो फीवर कैसे फैलता है? तो एडीज इजिप्टी नामक मच्छरों के काटने के, काटने से पीला बुखार फैलता है।
अगला प्रश्न है कि वह वैज्ञानिक जिसने ये खोज की थी कि मलेरिया प्लाज्मोडियम एक परजीवी होता है, तो मलेरिया प्लाज्मोडियम नामक एक परजीवी से मलेरिया होता है, सर रोनाल्ड रास ने सबसे पहले ये खोज की थी। मलेरिया, कालरा और जांडिस में से वह रोग जो प्रोटोजोआ के द्वारा होता है, तो ये है मलेरिया। और एक जीव के संपूर्ण जीन, सभी जीनों की संपूर्णता का अनुक्रमण वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में पूरा हुआ था, वो कौन सा जीव था? तो ये जीव था प्लाज्मोडियम वाइवैक्स, जिसका जीनों के संपूर्णता का अनुक्रमण उन्नीस सौ छियानवे में पूरा हुआ था। अगला प्रश्न है, कुछ कथन है, उनमें से सही कथन कौन सा है? तो सही कथन है दोस्तों कि त्वचा पित्तिका, नाक से रक्तस्राव डेंगू के कुछ लक्षण हैं। मलेरिया के संबंध में सही कथन क्या है? तो इसके संबंध में सही कथन ये है कि ये मच्छरों द्वारा फैलाई जाती है, यह दलदली क्षेत्रों में अधिकतर होती है और इसके इलाज में क्लोरोक्विन का उपयोग किया जाता है। भारत में मलेरिया के पैंसठ प्रतिशत रोगियों के लिए उत्तरदायी कौन सा होता है? तो पी वाइवैक्स परजीवी है, जो भारत में मलेरिया के पैंसठ प्रतिशत रोगियों के लिए उत्तरदायी होता है। अगला प्रश्न, पीत ज्वर, डेंगू, चिकनगुनिया और जापानी इंसेफ्लाइटिस रोगों में से वह जो टाइगर मच्छरों द्वारा संचालित नहीं होता है, तो जापानी इंसेफ्लाइटिस ये टाइगर मच्छरों के द्वारा संचालित नहीं होता है। एंथोफोबिया का डर क्या कहलाता है? तो फूलों का, फूलों से डर जो है वो एंथोफोबिया का डर होता है। हाइड्रोफोबिया किसके द्वारा होता है? तो हाइड्रोफोबिया जो है वो विषाणुओं यानी वायरस के द्वारा होता है। मस्तिष्क और मेरुरज्जु पर चढ़ी झिल्ली में सूजन आ जाने पर कौन सा रोग होता है? तो ये रोग होता है मेनिंजाइटिस। अगला प्रश्न है दोस्तों, कुछ कथन है, उसको आपको सही कथन बताना है। तो सही कथन आइए देखते हैं। मानव शरीर में उर्विका यानी फीमर सबसे लंबी हड्डी होती है, ये आपका सही है। हैजा रोग जीवाणु के द्वारा होता है, तो ये भी सही है। तो कथन एक और दो दोनों सही हैं। भारत में जन्मे प्रत्येक 200 शिशुओं में से अतिसार से मर जाता है, इसका कारण क्या होता है? तो जन्मे भारत में प्रत्येक 200 शिशुओं में से एक अतिसार से मरता है, इसका कारण रोटा वायरस होता है। वातोन्माद, वातोन्माद जिसको कि हिस्टीरिया कहते हैं, ये सामान्यतः किसमें होता है? तो दोस्तों ये सामान्यतः जवान महिलाओं में होता है। सिलिकॉसिस क्या है? तो सिलिकॉसिस फेफड़े से संबंधित एक बीमारी होती है। सही सुमेलन करना है। रक्ताल्पता यानी एनीमिया ये लौह तत्व की कमी से होता है। गला घोटू ग्वाइटर आयोडीन की कमी से, रतौंधी या नाइट ब्लाइंडनेस विटामिन ए की कमी से होता है और बेरी बेरी रोग विटामिन बी की कमी से होता है।
घेंघा रोग आयोडीन की कमी से होता है और जिन देशों में वहाँ के लोग मुख्यतः खाद्यान्न पालिश किया हुआ चावल खाते हैं, वहाँ के लोग किस रोग से पीड़ित होते हैं? तो ये बेरी बेरी रोग से पीड़ित होते हैं। दोस्तों, बीमारी पता करने के लिए एमआरआई का मतलब क्या होता है? तो मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग यानी चुंबकीय रेजोनेंस चित्रीकरण एमआरआई का फुल फॉर्म होता है। बीएमडी परीक्षण किसके लिए किया जाता है? तो बीएमडी परीक्षण ऑस्टियोपोरोसिस को जानने के लिए या अस्थिरंध्रता जानने के लिए किया जाता है। बीएमडी का फुल फॉर्म दोस्तों होता है बोन मिनरल डेंसिटी। अगला प्रश्न है, जो मनुष्य यह नहीं समझ पाता है कि उसे भोजन कब करना या रोक देना चाहिए, वो किस रोग से पीड़ित होता है? तो वो बुलीमिया रोग से पीड़ित होता है। भोजन विषाक्तता का कारण क्या होता है? तो इसका कारण है दोस्तों सैल्मोना वैसेलियाई। सैल्मोना वैसेलियाई जो है इसके कारण भोजन की विषाक्तता होती है। भोजन की विषाक्तता उत्पन्न होती है तो कोलोस्ट्रोडियम के संदूषण से और अर्गटात्यप उपभोग से क्या होता है? तो ये संदूषित अन्न या प्रदूषित अन्न के उपभोग से अर्गटाट्यप होता है। इटाई इटाई रोग किससे होता है? तो कैडमियम के दीर्घकालीन विषाक्तन से इटाई इटाई रोग होता है। और शरीर का, शरीर में वह स्थिति जिसे कैंसर कहते हैं, तो कैंसर जो होता है वो सेलों का अनियंत्रित बहुगुणन गुणन यानी कोशिकाओं का अनियंत्रित रूप से बढ़ना और इससे स्वस्थ सेलों का दम घुटना और अंततः मृत्यु होना, ये कैंसर के लक्षण होते हैं। अगला प्रश्न है, फेनिल कीटोन में उपापचय की जन्मजात भूल का एक उदाहरण है, इस भूल से निर्देश है, तो ये एंजाइम के वंशानुगत अभाव का कारण होता है। एक व्यक्ति जो फेनिल कीटोन्यूरिया रोग से पीड़ित होता है तो उसमें मानसिक जड़ता की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। और यदि कोई मानवीय रोग विश्व के बृहद क्षेत्र में फैलता है तो उसे क्या कहते हैं? उसे पैंडेमिक रोग कहते हैं। पैंडेमिक रोग जब कोई रोग विश्व के बृहद क्षेत्र में फैलता है। डीपीटी का टीका दिया जाता है डिप्थीरिया, कुकर खांसी और टिटनेस से सुरक्षा के लिए जो है डीपीटी का टीका दिया जाता है। डीपीटी का टीका किसके काम नहीं आता है? तो डीपीटी का टीका आप जानते हैं कि डिप्थीरिया, कुकुर खांसी और टिटनेस से सुरक्षा के लिए दिया जाता है, ये पोलियो के काम में नहीं आता है। नवजात शिशु को ट्रिपल एंटीजन वैक्सीन लगाई जाती है तो कुकर खांसी, टिटनेस और डिप्थीरिया रोगों से प्रतिरक्षित करने के लिए। विषाणु जनित बीमारियां कौन सी होती हैं? मम्स, रेबीज और हर्पीज, ये विषाणुजन्य बीमारियां हैं। एड्स, डिप्थीरिया, हैजा और काली खांसी में से वह रोग जिसका कारक जीवाणु नहीं होता है तो वो है एड्स। एड्स का कारण विषाणु होता है। एक देखिए, ब्लू बेबी रोग किसके कारण होता है? तो पेयजल में नाइट्रेट की अधिक मात्रा विद्यमान होने के कारण ब्लू बेबी रोग हो जाता है।
अगला प्रश्न है, बबल बेबी रोग क्यों कहलाता है? तो रोगग्रस्त शिशु का उपचार जर्म रहित प्लास्टिक के बुलबुलों में किया जाता है, जिसके कारण बबल बेबी रोग को इसका नाम दिया गया है। ब्लू बेबी सिंड्रोम बीमारी कैसे होती है? तो शरीर में मिथेमोग्लोबिन की अधिकता से ब्लू बेबी सिंड्रोम बीमारी होती है। चिकित्सकीय भाषा में गोल्डन आवर का संबंध किससे होता है? तो चिकित्सकीय भाषा में गोल्डन आवर का संबंध हृदयाघात या हार्ट अटैक से होता है और बीटा ब्लॉकर एक औषधि होती है, ये हार्ट अटैक यानी हृदयाघात से बचाने के लिए। दोस्तों, हृदय की धड़कन नियंत्रित करने के लिए कौन सा तत्व आवश्यक होता है? ये है पोटेशियम, और पोटेशियम अल्पता से संबद्ध है निम्न रक्तचाप। निम्न रक्तचाप जो है वो पोटेशियम अल्पता से संबंधित होता है। अगला प्रश्न है, यदि मूत्र में एल्बुमिन आ रहा हो तो ऐसे व्यक्ति में क्या संभावना होती है? तो ऐसे व्यक्ति में किडनी फेल्योर यानी वृक्क के फेल होने की संभावना होती है। लंबे समय तक उपवास रखने का सबसे अधिक प्रभाव शरीर के जिस अंग पर पड़ता है वो कौन सा अंग होता है? तो ये होता है दोस्तों गुर्दा या किडनी, जिस पर लंबे समय तक उपवास रखने का प्रभाव पड़ता है। वृक्क से मूत्र की मात्रा का निस्तारण नियंत्रित होता है, तो एडीएच द्वारा वृक्क से मूत्र की मात्रा का निस्तारण नियंत्रित होता है। अब आइए कुछ उपचार हैं और उनसे संबंधित रोग, तो आइए देखते हैं। आर्सेनिक 74 यानी आर्सेनिक 74 का जो प्रयोग किया जाता है वो ट्यूमर की पहचान के लिए, कोबाल्ट 60 का प्रयोग कैंसर से उपचार के लिए, आयोडीन 131 थायराइड ग्रंथ की सक्रियता देखने के लिए और सोडियम 24 का उपयोग रक्त व्यतिक्रम को देखने के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न है, ट्यूमर की पहचान के लिए रेडियोधर्मी समस्थानिक कौन सा है? तो ये है आर्सेनिक 74। सुमेलित करना है कोबाल्ट 60 शरीर के अंतरंग के अबुर्द यानी कैंसर का उपचार करने के लिए, आयोडीन 131 थायराइड कैंसर का उपचार करने के लिए, फास्फोरस 32 श्वेत रक्तता का उपचार करने के लिए और गोल्ड 198 ये कैंसर उपचार में सहायक होता है। अगला प्रश्न, मनुष्य के शरीर में रक्त प्रवाह की गति के मापन में किसका उपयोग किया जाता है? रेडियो सोडियम का। और रक्त कैंसर यानी ल्यूकीमिया बीमारी की रोकथाम के लिए प्रयुक्त किया जाने वाला रेडियो समस्थानिक कौन सा है? ये फास्फोरस 32 और कोबाल्ट 60 है। आकोजीन किससे संबंधित है? तो आकोजीन कर्क रोग यानी कैंसर से संबंधित है। और ये देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, कोबाल्ट 60 आमतौर पर विकिरण चिकित्सा में प्रयुक्त होता है क्योंकि यह उत्सर्जित करता है, तो कोबाल्ट 60 गामा किरणें उत्सर्जित करता है।
ट्यूमर संसूचित करने में प्रयुक्त रेडियो समस्थानिक कौन सा है? तो ट्यूमर की खोज करने में प्रयुक्त रेडियो समस्थानिक आर्सेनिक 74 होता है। रक्त कैंसर को नियंत्रित करने के लिए फास्फोरस 32 और कोबाल्ट 60 का प्रयोग किया जाता है। ल्यूकीमिया एक प्रकार का कैंसर है जिसमें असाधारण रूप से किसकी वृद्धि होती है? तो व्हाइट ब्लड कार्पल्स यानी श्वेत रक्त कणिकाओं की संख्या में असीमित रूप से वृद्धि होती है। अगला प्रश्न है, तीव्रता और प्रयुक्तता के आधार पर कर्क रोग उत्पन्न कर सकता है तथा इसका उपचार भी करता है आयनीय विकिरण। अगला प्रश्न है, हीमोफीलिया एक आनुवांशिक रोग है जिसका वहन कौन करता है? तो हीमोफीलिया आनुवांशिक रोग का वहन स्त्रियां करती हैं और इसके लक्षण पुरुषों में प्रकट होते हैं। अगला प्रश्न है, रॉयल हीमोफीलिया, टे सैक्स रोग, पुटीय तंतुमयता और हाइपरटेंशन में से आनुवांशिक रोग लिंग संलग्न कौन है? तो ये रॉयल हीमोफीलिया है। और हीमोफीलिया एक आनुवांशिक बीमारी है जो क्या उत्पन्न करता है? तो रक्त का थक्का या स्कंदन नहीं जमता है हीमोफीलिया में। दोस्तों आनुवांशिक व्यवस्था क्या है? तो ये देखिए, डाउन सिंड्रोम, हीमोफीलिया और दात्र कोशिका अरक्तता ये आनुवांशिक अव्यवस्था है। अगला प्रश्न है, वह जो लिंग गुणसूत्र में विद्यमान अप्रभावी जीन के निष्पीड़न से उत्पन्न होता है उसे पेशी दुष्पोषण कहते हैं। सेरेब्रल, सेरेब्रल पल्सी एक मस्तिष्क संबंधी विकार है जो सामान्यतः पाया जाता है, ये छोटे बच्चों में पाया जाता है। और एल्जाइमर रोग मानव शरीर के जिस अंग को प्रभावित करती है वो अंग होता है मस्तिष्क। अगला प्रश्न है, हाल में वैज्ञानिकों ने उस प्रोटीन की खोज कर ली है जो मस्तिष्क के खतरनाक रोग अल्जाइमर को उत्पन्न करता है, तो ये है एमिलॉयड प्रिकर्सर प्रोटीन। हानिकारक विकिरणों से सबसे कम सुप्रभाव्य अंग कौन सा होता है, यानी किस अंग पर हानिकारक विकिरणों का सबसे कम प्रभाव पड़ता है, वो मस्तिष्क है। और मनुष्य के हानिकारक विकिरणों से सर्वाधिक सुप्रभाव यानी सबसे अधिक प्रभावित अंग कौन सा है, ये दोस्तों आंख होती है। पोलियो वायरस शरीर में कैसे प्रवेश करता है? दूषित भोजन और दूषित जल से, जिसका कारण विषाणु होता है। पोलियो के टीके की खोज किसने की थी? जोनास साल्क ने पोलियो के टीके की खोज की थी। अगला प्रश्न है, वह बीमारी जिसके लिए ट्राइवेलेंट के स्थान पर वाईवेलेंट ओआरवी देने का निर्णय भारत सरकार ने लिया है, तो ये है पोलियो। और एथलीट फुट बीमारी किससे होती है? फफूंद से। ब्रेन की बीमारी को कैसे पहचाना जाता है? ईईजी। ईईजी द्वारा ब्रेन या मस्तिष्क की बीमारी को पहचाना जाता है। ईईजी जिस अंग की कार्यप्रणाली की प्रकट करती है वो मस्तिष्क होता है। और पैथाजोन जो सामान्य जुकाम के लिए उत्तरदायी होता है वह रीनो वायरस होता है।
विषाणु संक्रमित कर सकते हैं तो दोस्तों विषाणु जीवाणुओं को, कवकों को और पादपों को संक्रमित कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, खुजलाने से खाज मिटती है क्योंकि इससे कुछ तंत्रिकाएं उद्दीप्त होती हैं जो मस्तिष्क को प्रतिहिस्टामिन रसायनों का उत्पाद बढ़ाने का निर्देश देती हैं। एक देखिए महत्वपूर्ण प्रश्न है, एनोस्मिया किसे कहा जाता है? तो एनोस्मिया दोस्तों सूंघने की जो शक्ति है उसकी कमी को एनोस्मिया कहा जाता है। डाउन सिंड्रोम एक आनुवांशिकी बीमारी है जो किससे होता है? तो ये गुणसूत्रों की संख्या में परिवर्तन के कारण डाउन सिंड्रोम बीमारी होती है। यकृत रोग हेपेटाइटिस बी का कारक क्या होता है? डीएनए वायरस। और हेपेटाइटिस बी बीमारी किससे होती है? तो ये वायरस के द्वारा होती है। हेपेटाइटिस रोग से मनुष्य शरीर का सीधा प्रभावित होने वाला अंग कौन सा है? तो लीवर सीधे प्रभावित होता है हेपेटाइटिस से। और सल्फा दवाइयाँ किसके लिए कारगर होती हैं? दोस्तों सल्फा ड्रग्स जीवाणुओं द्वारा होने वाली बीमारियों के लिए कारगर होती हैं। अगला प्रश्न है, यक्ष्मा और कुष्ठ दोनों रोगों की चिकित्सा के लिए उपयुक्त कौन सा है? तो एमिनोसैलिसिलिक एसिड यक्ष्मा और कुष्ठ रोग दोनों के उपचार के लिए उपयुक्त होता है। डब्ल्यू एच ओ यानी विश्व स्वास्थ्य संगठन के अनुसार आज के समय में सर्वाधिक संख्या में लोगों के प्राण लेने वाला रोग कौन सा है? तो ये है ट्यूबरकुलोसिस यानी यक्ष्मा रोग, जो कि सबसे अधिक संख्या में लोगों का रोग प्राण लेता है। अगला प्रश्न है, प्रति पाँच लाख भारतीयों में से एक किस रोग से मरते हैं? तो प्रति वर्ष पाँच लाख भारतीय यक्ष्मा रोग से मर जाते हैं। अगला प्रश्न है, जीवाणुओं द्वारा उत्पन्न होने वाला रोग कौन सा है? तो ये है तपेदिक, और तपेदिक रोग का कारण जीवाणु होता है। सुमेलन करना है, स्वप्रतिरक्षित रोग ये है संधिवात और संधिशोध, पामा रोग चिंचड़ी और मानसिक रोग मनोविदलता है। क्षय रोग के परीक्षण के लिए कौन सा परीक्षण या टेस्ट किया जाता है? ये है मैंटॉक्स का परीक्षण किया जाता है टीबी के टेस्ट के लिए। खैरा रोग जस्ते की म्लानता, एनीमिया लोहे की म्लानता, ग्वाइटर रोग आयोडीन की म्लानता और स्कर्वी रोग विटामिन सी की कमी से होता है। टिटनेस नामक रोग जाना जाता है तो लागजा नाम से टिटनेस को जाना जाता है। और मिनीमाटा व्याधि जिस धातु की हानिकारक मात्रा के कारण उत्पन्न होती है वो है दोस्तों पारा या पारद। मरकरी से मिनीमाटा व्याधि उत्पन्न होती है और ये सबसे पहले जापान में फैला था। दोस्तों जापान में उन्नीस सौ तिरपन में मिनीमाटा व्याधि हुई थी उन मछलियों को खाने से जो संक्रमित थीं, जो पारे द्वारा संक्रमित थीं। अगला प्रश्न है, पी प्लेग, पीत ज्वर, मलेरिया और डेंगू में से संक्रमित मच्छर के काटने से कौन सा रोग नहीं होता है? तो प्लेग जो है वो मच्छरों से नहीं होता है, बल्कि पीत ज्वर, मलेरिया और डेंगू मच्छरों से होता है।
एलर्जी के कारण क्या होता है? तो एलर्जी के कारण अस्थमा की बीमारी होती है। और ये एक व्यक्ति यदि केवल दूध, अंडा और रोटी का आहार करता है तो उसको कौन सा रोग हो सकता है? तो दोस्तों उसको विटामिन सी की कमी होगी और इसलिए उसको स्कर्वी रोग हो सकता है। आम, पपीता, आंवला और बेर में से स्कर्वी रोग के इलाज में कौन सा उपयोगी है? तो आंवला जो है वो विटामिन सी की कमी पूरा करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, रक्षा अनुसंधान विकास संगठन ने लुकोरिन लुकोस्किन नाम से एक औषध विकसित की है, इसका इस्तेमाल किया जाता है तो ल्यूकोडर्मा के इलाज के लिए। और देखिए सुमेलन करना है, हीमोफीलिया एक आनुवांशिक रोग है, डायबिटीज हार्मोन की गड़बड़ी, रिकेट्स हीनताजन्य यानी विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग है, रिंगवर्म जो है वो कवक से होने वाला संक्रमण है, निमोनिया अंग से फेफड़े प्रभावित होते हैं, मोतियाबिंद से आंख और पीलिया से यकृत प्रभावित होता है। आइए सुमेलन करते हैं। मलेरिया से रक्त कोशिकाएं प्रभावित होती हैं, फाइलेरिया से लसिका ग्रंथ, एंसेफेलाइटिस या मस्तिष्क शोथ से मस्तिष्क प्रभावित होता है और ल्यूकीमिया से बोन मैरो या अस्थि मज्जा बोन मैरो प्रभावित होती है। दोस्तों मैरास्मस रोग जो होता है वो किसके कारण है? तो ये दीर्घकालीन उपवास से होता है। क्वाशियोरकर ये प्रोटीन की अल्पता से और टीबी जीवाणु संक्रमण से तथा हेपेटाइटिस बी विषाणु संक्रमण से होता है। बच्चों में प्रोटीन की न्यूनता के कारण जो रोग उत्पन्न होता है तो बच्चों में प्रोटीन की न्यूनता के कारण मैरास्मस रोग उत्पन्न होता है। अगला सही सुमेलन करना है। प्लेग चूहों द्वारा फैलता है, रेबीज कुत्ते द्वारा, टेपवर्म सुअर के द्वारा और पोलियो एक विषाणु है। गोल कृमि या नीमेटोड सो नीमेटोड से होने वाला रोग कौन सा है? फाइलेरिया रोग गोल कृमि से होता है। दोस्तों अब आइए देखते हैं जो प्रसार के माध्यम हैं, तो वायु द्वारा टीबी के जो टीबी के जीवाणु हैं उनका फैलाव होता है, पानी द्वारा कालरा या हैजा का, संपर्क से सिफिलिस रोग और घाव द्वारा टिटनेस का फैलाव होता है। सुमेलन करना है। मलेरिया, मलेरिया जो है वो प्रोटोजोआ से फैलता है, तपेदिक जीवाणु से, दाद कवक से और एड्स रोग का कारण विषाणु होता है, गंजापन कवक से उत्पन्न होता है। अगला प्रश्न है, वर्णांधता, हीमोफीलिया और दात्र कोशिका अत्रिका ये कैसे रोग हैं? तो ये आनुवांशिक रोग होते हैं। और ये देखिए कुछ रोग हैं, डिप्थीरिया, छोटी माता और चेचक, इसमें से किस रोग का भारत में उन्मूलन हो चुका है? तो ये है चेचक यानी स्मॉल पॉक्स का भारत से पूरी तरह से उन्मूलन हो चुका है।
अगला प्रश्न देखते हैं, सुमेलित करना है। प्लेग जो है वो पिस्सुओं के काटने से फैलता है, फाइलेरिया मच्छरों से होता है, बेरी बेरी विटामिन बी की कमी से होता है, टाइफाइड आंतों को प्रभावित करता है और निमोनिया जो है वो फेफड़ों को प्रभावित करता है। अबिंदुकता एक बीमारी है, तो अबिंदुकता बीमारी आंखों की होती है। मायोपिया किसका दोष है? तो मायोपिया नेत्र का एक दृष्टि दोष है। निकट दृष्टि दोष को कैसे ठीक किया जाता है? अवतल लेंस का प्रयोग करके। और दृष्टि दोष मायोपिया वाला व्यक्ति कैसे देख सकता है? तो नज़दीक की वस्तु को स्पष्ट रूप से देख सकता है, जबकि दूर की वस्तुओं को साफ नहीं देख पाता है। मायोपिया को निकट दृष्टि दोष भी कहा जाता है। दोस्तों, दूर दृष्टि की, दूर दृष्टि से पीड़ित व्यक्ति को कठिनाई होती है। पास की वस्तु स्पष्ट देखने में दूर दृष्टि से पीड़ित व्यक्ति को कठिनाई होती है। आँख का वह भाग जिसमें अंध बिंदु या पीत बिंदु पाए जाते हैं तो ये दृष्टिपटल होता है। रेटिना अपवृद्धि किससे होती है? अग्र मस्तिष्क पक्ष की जो है वो रेटिना अपवृद्धि होती है। मानव की आंख में प्रकाश तरंगे स्नायु उद्योगों में परिवर्तित होती हैं, तो अक्षपट यानी रेटिना पर, रेटिना पर मनुष्य की आंख में जो प्रकाश तरंगे या लाइट वेव्स होती हैं वे उद्योगों में परिवर्तित होती हैं। अगला प्रश्न है, यदि आंख का लेंस अपारदर्शी हो जाए तो आंख के रोग को क्या कहा जाता है? तब उसे मोतियाबिंद कहा जाता है। और ब्रॉड स्पेक्ट्रम किसकी औषधि है? क्लोरेमेम्फी का मेम्फी काल की औषधि होती है ब्रॉड स्पेक्ट्रम। अगला प्रश्न है, सूची एक का सूची दो से सुमेलन कराना है। देखिए, एट्रोपिन ये तारा विस्फारण, ईथर स्थानीय संज्ञाहरण, नाइट्रोग्लिसरीन हृदय की तकलीफ और पाइरेथ्रियन ये मच्छर नियंत्रण के लिए प्रयोग किया जाता है। मानव आंख की पुतली जिस एक्लाइड के अतितनु विलयन से फैलाई जाती है वह है एट्रापिन। और निद्रा रोग यानी स्लीपिंग सिकनेस नामक बीमारी किससे होती है? ट्रिपैनोसोमा नामक एक कोश की जीव से निद्रा या स्लीपिंग सिकनेस बीमारी होती है। स्लीप एपनिया एक भयंकर रोग होता है जिसमें लोग क्या करते हैं? तो दोस्तों स्लीप एपनिया में निद्रा में बार-बार थोड़ी-थोड़ी देर के लिए सांस बाधित हो जाता है। अगला प्रश्न है, एड्स के कारण कौन-कौन से हो सकते हैं? तो एड्स के जो कारणों में हैं वो लैंगिक संभोग, रक्ताधान और अपरा यानी प्लेसेंटा के संपर्क से एड्स का संचरण होता है। एच I we O AIDS रोग नहीं फैलता है तो मच्छर के काटने से एच I we नहीं फैलता है। अगला प्रश्न है, एक रोगग्रस्त मानव शरीर की निम्न अवस्थाओं पर विचार कीजिए। तो कुछ जो हैं अवस्थाएं हैं, इसमें से एड्स के लक्षण कौन से हैं? सूजे हुए लसिका पर्व, रात्रि में पसीना आना, स्मृति का लोप और वजन का घटना, ये सभी एड्स के लक्षण हैं।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन है दोस्तों, एड्स में विशिष्ट रक्षा प्रणाली प्रभावित हो जाती है और एड्स में टी लिम्फोसाइट पूर्णतया नष्ट हो जाते हैं। तो ए और आर दोनों सही हैं और आर ए की सही व्याख्या भी करता है। दोस्तों, एड्स रोग का कारण क्या होता है? तो ये वायरस या विषाणु होता है। एड्स विषाणु में क्या होता है? आरएनए और प्रोटीन एड्स विषाणु में होता है। एड्स के लिए उत्तरदायी विषाणु किसका उदाहरण है? रेट्रोवायरस का। अगला प्रश्न है, कुछ बीमारियां हैं जो टैटू बनवाने द्वारा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में संचरित हो सकती हैं, तो ये हैं यकृत शोथ और एच I V AIDS. ये बीमारियां टैटू बनवाने के द्वारा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में जा सकती हैं। अगला प्रश्न है, वह प्रभेद जो भारत में प्रभावी है, तो एच I V one C जो है वो भारत में प्रभावी है। ए I D S AIDS जो संक्षिप्त रूप है वो किसका है? तो एड्स का पूर्ण रूप है दोस्तों acquired immune deficiency syndrome. AIDS virus S T L third की खोज किसने की थी? रॉबर्ट गेलो ने। और एड्स विषाणु के लिए सबसे ज़्यादा आजमाई गई दवा कौन सी है? तो ये है जीडोवुडिन यानी एजिडोथाइमिडीन। ये जो है एड्स विषाणु के लिए सबसे ज़्यादा अपनाई गई दवा है, इसका नाम है जीडोवुडिन। एलिसा परीक्षण किसके लिए किया जाता है? तो एड्स की पहचान के लिए एलिसा टेस्ट किया जाता है। बायोलॉजिकल री रिसर्फेसिंग एक आधुनिक शल्य चिकित्सा है जिसके द्वारा किसका उपचार किया जाता है? तो इसके द्वारा घुटने, कंधे, नितंब, एड़ी जैसे कशेरुकी प्राणियों के शरीर के जोड़ों का उपचार बायोलॉजिकल रिसर्फेसिंग द्वारा किया जाता है। जापानी इंसेफ्लाइटिस का कारक क्या होता है? तो जापानी इंसेफ्लाइटिस या जेई जो है उसका कारण विषाणु होता है। सुअरों को मानव रिहायशी क्षेत्र से दूर रखना सहायक होता है जापानी इंसेफ्लाइटिस के उन्मूलन में। और शरीर में लोहे की कमी कैसे हो जाती है? तो रक्त क्षीणता लोहे की कमी से यानी एनीमिया रोग लोहे की कमी से होता है। अगला प्रश्न है दोस्तों, वह रोग जिसे एंटीबायोटिक्स के द्वारा ठीक नहीं किया जा सकता है वह है मिसल्स या खसरा, और खसरा की बीमारी वायरस से होता है। अगला प्रश्न है, मदिरा के अतिशय सेवन से कौन सा रोग होता है? यकृत का शोषण रोग जो है वो मदिरा से अत्यधिक सेवन से होता है। ओरल सबम्यूकस फाइब्रोसिस बीमारी का कारण क्या है? तंबाकू युक्त गुटखा का जो सेवन है वो ओरल सबम्यूकस फाइब्रोसिस बीमारी का लक्षण है।
पीलिया से दुष्प्रभावित अंग कौन सा होता है? तो यकृत जो है वो पीलिया से प्रभावित होता है। कवक के कारण कौन सा रोग होता है? त्वचा का प्रदाह रोग जो है वो कवक के कारण होता है। अगला प्रश्न है, प्रत्युर्जता, वर्णांधता, एड्स और गंजापन में से कवक जनित रोग कौन सा है? तो कवक जनित रोग आप जानते हैं गंजापन होता है। संक्रामक बीमारी कौन सी है? एड्स, छोटी माता और गलसुआ, ये संक्रामक बीमारियां होती हैं। स्त्रियों की तुलना में अधिक पुरुष वर्णांधता से पीड़ित हो सकते हैं क्योंकि क्योंकि उनमें केवल एक एक्स क्रोमोसोम होता है। अगला प्रश्न है, कथन कारण से चेचक विषाणु द्वारा होता है और मरीज को पृथक बिस्तर पर रखना चाहिए। तो कथन और कारण दोनों सही हैं और कारण कथन पर आधारित है। इम्यूनोलॉजी का जनक किसे कहा जाता है? Edward Jenner. एडवर्ड जेनर को इम्यूनोलॉजी का जनक कहा जाता है और इन्होंने सबसे पहले चेचक के टीके का निर्माण किया था। अगला प्रश्न है, एक वर्णांध पुरुष एक सामान्य महिला से विवाह करता है, वर्णांधता के लक्षण किसमें उत्पन्न होंगे? तो उसके पुत्रियों के पुत्रों में वर्णांधता के लक्षण उत्पन्न होंगे। आनुवांशिक विकारों के संदर्भ में निम्नलिखित पर विचार कीजिए। एक महिला वर्णांध है पर उसका पति वर्णांध नहीं है, इनके एक पुत्र और एक पुत्री है। इस संदर्भ में जिस कथन के सही होने की सर्वाधिक संभावना है, तो संभावना ये है कि पुत्र वर्णांध है किंतु पुत्री वर्णांध नहीं है। दोस्तों, एक वर्णांध यानी कलर ब्लाइंडनेस पुरुष का विवाह एक सामान्य स्त्री से होता है जिसके माता-पिता की दृष्टि भी सामान्य थी। उनके बच्चों के वर्णांध होने की संभावना कितनी है? तो 50% संभावना है बच्चों के वर्णांध होने की। रानीखेत बीमारी किससे संबंधित है? तो ये मुर्गियों से संबंधित है रानीखेत बीमारी। मुर्गियों में रिकेट्स रोग किससे होता है? विटामिन डी की कमी के कारण। और दंत क्षय या दांतों के क्षय का मुख्य कारण मुख के भीतर होने वाले जीवाणु और कार्बोहाइड्रेट के खाद्य कणों के मध्य अंतर्व्यवहार होता है। तो दंत क्षय यानी जो हमारे दांतों का क्षरण होता है उसका मुख्य कारण क्या है? तो ये है मुख में जो जीवाणु होते हैं और कार्बोहाइड्रेट के खाद्य कणों के बीच अंतर्व्यवहार होता है। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। इसमें आपने देखा सामान्य विज्ञान के अंतर्गत जीव विज्ञान का भाग चार और इसमें आपने मुख्य रूप से कार्यिकी और मानव रोग से संबंधित प्रश्नों को हल किया। ये वीडियो विभिन्न राज्यों द्वारा आयोजित की जाने वाली राज्य सेवा परीक्षा जैसे UP PCS, Bihar PCS, Rajasthan PCS के साथ साथ बैंक, एसएससी और रेलवे आदि के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आगे इसी प्रकार के अन्य वीडियो से हमें जुड़े रहिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।